Student welcome to my YouTube channel. ये क्वेश्चन ट्रिग्नोमेट्री से हमें वैल्यू फाइंड करनी है। Cos 45 degree over secant 30 degree plus cosecant 30 degree. तो यहाँ पे हमारे पास टेबल में ये वैल्यूज़ हैं, 30 डिग्री और 45 की हमारे पास वैल्यूज़ हैं, तो मैं वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देता हूँ। Cos 45 जो होता है वो हमारे पास होता है one upon root two. Secant thirty, secant thirty की हमारे पास वैल्यू होती है टू अपॉन रूट थ्री और कोसिकेंट थर्टी इसकी हमारे पास वैल्यू होती है टू, तो उसको मैं टू ओवर वन लिख सकता हूँ। और मैं इसको सॉल्व करूँगा तो यहाँ पे देखिए ये हमारे पास न्यूमिनेटर है जो भी फ्रैक्शन में है और जो डिनोमिनेटर है वो भी फ्रैक्शन में है। तो न्यूमिनेटर को तो मैं एज इट इज़ लिखूंगा, लेकिन डिनोमिनेटर में एलसीएम लेना पड़ेगा। तो अंडर थ्री और वन का जो एलसीएम है वो हो जाएगा अंडर थ्री। अब अंडर थ्री के टेबल पे या अंडर थ्री से अंडर थ्री को डिवाइड करें तो वन आता है, तो टू को वन से मल्टीप्लाई किया टू इंटू वन हो गया, प्लस वन से हम अगर डिवाइड करते हैं अंडर थ्री को तो अंडर थ्री आता है, जो टू से मल्टीप्लाई करके हमारे पास टू अंडर थ्री बनेगा। तो ये आपका एलसीएम हो गया डिनोमिनेटर का। इसके बाद हम इसको चेंज कर देते हैं, one upon under two, denominator जो हमारा फ्रैक्शन में है इसको हम मल्टीप्लाई में करके रेसिप्रोकल करके लिखेंगे, तो ये हमारे पास इस तरह से आ जाएगा two plus two root three. ये जो डिनोमिनेटर है अगर हम इसको इस फॉर्म में लिखना चाहें तो ये रेसिप्रोकल हो जाएगा जो इस फॉर्म में आएगा। आगे है मल्टीप्लाई करेंगे, वन के साथ अंडर थ्री को किया तो ये अंडर थ्री हो गया, और अंडर टू का मल्टीप्लाई करेंगे तो इसको मैं इस फॉर्म में लिख दूंगा फिलहाल आपके लिए ताकि आपको ये समझ आ जाए। दोनों को मल्टीप्लाई हमने करना है तो ये हो जाएगा under three over two root two से हमने टू को किया मल्टीप्लाई तो हो गया two root two plus root two को नेक्स्ट टर्म से मल्टीप्लाई करेंगे तो यह जाएगा रूट अंडर सिक्स, जो रूट टू है और रूट थ्री है वे मल्टीप्लाई जाएंगे तो रूट सिक्स आ जाएगा। अब अगर आप इसमें देखें तो डिनोमिनेटर में हमारे पास टू कॉमन है तो हम इसको टू कॉमन ले लेते हैं यहाँ पे, तो हमारे पास हो जाएगा under two plus under six. अब हमारे पास ये फॉर्मूला होता है कि कंडीशन है कि डिनोमिनेटर में इरेशनल नंबर नहीं होना चाहिए, तो हम इसकी रैशनलाइजेशन कर देंगे। तो इसका जो रैशनलाइजिंग फैक्टर आएगा वो होगा हमारे पास under two plus under six है, तो मल्टीप्लाई करेंगे under two minus under six के साथ over under two minus under six के साथ। अब ये आइडेंटिटी बनती है डिनोमिनेटर में a plus b into a minus b, तो ये हमारे पास मल्टीप्लाई करके बन जाएगा under two whole square minus under six whole square, बड़े स्क्वायर के अंदर आइडेंटिटी बनी a plus b a minus b बनेगी a square minus b square. तो आगे हम इसको सॉल्व करेंगे, रूट वैसे ही रूट थ्री जो अंदर मल्टीप्लाई करेगा तो रूट टू और रूट थ्री जो रूट सिक्स हो जाएगा माइनस रूट थ्री और रूट सिक्स जो अब रूट एटीन हो जाएगा।
over two into ये रूट से स्क्वायर रूट खत्म हो गया, स्क्वायर रूट से ये स्क्वायर से स्क्वायर रूट खत्म हो गया तो टू माइनस सिक्स हमारे पास आ गया। Under root six as it is रहेगा और जो एटीन है उसको हम लिख सकते हैं nine into two over two into minus four. तो अब हमारे पास देखिए यहाँ पे जो नाइन है वो परफेक्ट स्क्वायर वो स्क्वायर से बाहर आ जाएगा, तो ये आ गया हमारे पास सिक्स और ये स्क्वायर रूट से बाहर आएगा तो बनेगा three root two over minus eight. या आप इसको लिख सकते हैं माइनस अगर कॉमन ले लोगे तो three root two minus root six over eight, ये इसका आंसर आ गया। Thank you.